रत्ना नहीं रुकेगी। क्या रत्ना अपमान बर्दाश्त कर पाए? रोली और रमन इतने बच्चे भी नहीं हैं कि उन्हें अपनी माँ की तकलीफ दिखाई नहीं दे। जब एक नवजात भी संवेदनाओं और स्पर्श की भाषा को समझ सकता है तो ये दोनों तो किशोर बच्चे हैं। ये भला अपनी माँ के रोज होने वाले अपमान और तिरस्कार को नहीं पहचानेंगे क्या? कड़वी गोली पर लगी मिठास भला कितनी देर तक उसकी असलियत को छिपा सकती है। दादी और पापा भी तो माँ को सबके सामने घर की लक्ष्मी कहते नहीं थकते, लेकिन रोली और रमन जानते हैं कि उनके घर में इस लक्ष्मी का असली आसन क्या है। दादी को पता नहीं माँ से क्या परेशानी है। माँ सुबह जल्दी नहीं उठे तो उन्हें आलसी और कामचोर का तमगा दे दिया जाता है और जल्दी उठ जाए तो नींद खराब करने का ताना देकर कोसा जाता है। केवल दादी ही नहीं बल्कि पापा भी उनकी हाँ में हाँ मिलाते हुए मम्मी को नीचा दिखाने का कोई अवसर अपने हाथ से नहीं जाने देते। और जब पापा ऐसा करते हैं तो दादी के चेहरे पर एक संतुष्टि भरी दर्प वाली मुस्कान आ जाती है। बहुत बार रोली का मन करता कि वह माँ की ढाल बनकर खड़ी हो जाए और दादी को पलटकर जवाब दे, लेकिन माँ उसे आंखों के इशारे से ऐसा करने से रोक देती है। पता नहीं माँ की ऐसी कौन सी मजबूरी है जो वह ये सब बिना प्रतिकार किए सहन करती रहती है। मैं तो एक पल के लिए भी नहीं सहन करूं। आप क्यों कभी कुछ नहीं बोलती? कहती हुई रोली अक्सर अपनी माँ रत्ना को विरोध करने के लिए उकसाती, लेकिन रत्ना उसकी बात केवल सुनकर रह जाती, कहती कुछ भी नहीं। ऐसा नहीं है कि रत्ना अनपढ़ या बदसूरत है जिसने अपनी किसी कमी को लेकर कोई हीन ग्रंथि पाल रखी है, बल्कि खूबसूरत रत्ना तो इंग्लिश में मास्टर्स के साथ साथ बैचलर इन एजुकेशन भी है और उसकी इसी योग्यता के कारण ही दादी ने उसे अपने क्लर्क बेटे के लिए चुना था। यह अलग बात है कि रत्ना ने अपनी पढ़ाई का उपयोग अपने बच्चों को स्कूल का होमवर्क करवाने के अलावा कभी अन्यत्र नहीं किया। हाँ, कभी कभार बच्चों की पीटीए में जरूर उसे उसके पढ़े लिखे होने का विशेष सम्मान मिलता था, लेकिन वह एक क्षणिक अनुभूति होती थी जो घर जाते ही घर की मुर्गी दाल बराबर हो जाती थी। रोली और रमन अब बड़े हो चुके हैं, दोनों ही हाई स्कूल के विद्यार्थी हैं। जब तक बच्चे थे तब तक उन्हें माँ का डांट खाना अजीब नहीं लगता था, क्योंकि वे समाते थे कि जिस तरह गलतियां करने पर उन दोनों को डांट या सजा मिलती है, उसी तरह माँ को भी उनकी किसी गलती के कारण ही प्रताड़ित किया जा रहा होगा। लेकिन जैसे जैसे उनकी समझ बढ़ती गई वे दोनों समझने लगे कि माँ को पड़ने वाली डांट और तिरस्कार का कारण उनकी कोई गलती नहीं है, बल्कि दादी को ऐसा करने पर एक आत्मिक संतोष मिलता है। पता नहीं माँ दादी और पापा का विरोध क्यों नहीं कर पाती, जबकि वह तो स्वयं बहुत सक्षम है। एक दिन रोली ने रमन से कहा, तुझे याद है बचपन में दादी वो हनुमान जी के समुद्र लांघने वाली कहानी सुनाया करती थी। हनुमान जी को अपनी ताकत का अनुमान नहीं था, तब जामवंत जी ने उन्हें याद दिलाया था कि वे चाहें तो क्या क्या कर सकते हैं। माँ भी नहीं जानती कि वे क्या कर सकती है। कहते हुए रमन थोड़ा उदास था। हाँ याद है मुझे भी, लगता है माँ को भी उन की शक्ति याद दिलानी पड़ेगी। रोली ने उसे सामान्य करने के लिहाज से हंसते हुए कहा, बढ़ते बच्चे सब समझते हैं, अपनी सामर्थ्य के अनुसार विरोध भी दर्ज करवाते हैं, लेकिन छोटा होने के कारण उनके विरोध को अधिक महत्व नहीं दिया जाता। और फिर रत्ना स्वयं भी तो अपने पक्ष में नहीं खड़ी होती। पिछले दिनों पड़ोस में एक नया परिवार रहने आया है। परिवार में पति राघव, पत्नी रिया के अलावा सात वर्ष की एक बच्ची मीनू है। आमने सामने फ्लैट होने के कारण रत्ना का अक्सर रिया से टकराव हो जाता है। साथ साथ सब्जी राशन लाते लाते दोनों में ठीक ठाक जान पहचान हो गई। मीनू तो रत्ना के फ्लैट का दरवाजा खुला देखते ही दौड़कर उनके घर में घुसा जाती थी और फिर जब तक रिया उसे खींचकर वापस नहीं ले जाए तब तक वहीं टिकी रहती थी। अकेले बच्चे भी तो साथ ढूंढते ही हैं और जब नहीं मिलता तो धीरे धीरे अपने अकेलेपन को ही अपना साथी बना लेते हैं। फिर बड़ों को ये शिकायत रहती है कि आजकल के बच्चे सोशल नहीं हैं। रिया इस जान पहचान को मित्रता में बदलना चाहती थी, लेकिन रत्ना अपनी सास और पति की अनुमति के बिना दोस्त बनाने का साहस भी कहाँ जुटा पाती थी। शादी से पहले कितना बड़ा दोस्तों का सर्किल था उसका। कुछ दोस्त तो शहर छूटने के साथ ही छूट गए, लेकिन कुछ ने संपर्क बनाए रखा था। पति का शक्की स्वभाव और सास का बात बात पर ताने देना रत्ना खुद के लिए तो सहन कर भी ले, लेकिन दोस्तों की अकारण बेइज्जती वह नहीं देख सकती थी, इसलिए न चाहते हुए भी उसने खुद पर अंकुश लगा रखा था। मीनू इन सब दुनियावी मेलों से दूर रत्ना के आसपास ही बने रहने की कोशिश करती। धीरे धीरे रत्ना का मन उसके साथ रमने लगा। अब तो मीनू बहुत अधिकार के साथ रत्ना से खाना भी मांग कर खाने लगी थी। रत्ना के लिए भी यह मीनू के बचपन के साथ अपने बच्चों के बचपन को दोबारा जीने का अवसर था, जिसे वह किसी भी कीमत पर खोना नहीं चाहती थी। हाँ, सास को मीनू का व्यवस्थित घर को बिखेरना पसंद नहीं आता था, लेकिन व्यवस्थित घर को बिखेरना पसंद नहीं आता था, लेकिन रत्ना मीनू के लौटते ही बहुत तत्परता के साथ सब बिखरा हुआ सामान यथास्थान रखकर मीनू को उन की नाराजगी से बचा लेती थी। मीनू, चलो होमवर्क कर लो, ये लगभग हर रोज सुनाई देने वाला वाक्य था, जिसके बाद का दृश्य रत्ना के परिवार में सबको याद हो गया। अब आंटी इसका हाथ पकड़कर खींचेंगी और इस का गाना शुरू हो जाएगा, कहती हुई रोली अपने मुंह से ऊ ऊ की आवाज निकालकर मीनू की नकल करने लगती और सभी खिलखिला उठते। एक दिन जब यही दृश्य दोहराया गया तो रत्ना से रहा नहीं गया और उसने मीनू का दूसरा हाथ अपनी तरफ खींच लिया। रहने दो रिया, मैं करवा दूंगी इसे होमवर्क, रत्ना ने कहा तो रिया आश्चर्य में पड़ गई। अरे दीदी, ये पूरी शैतान की नानी है, आपको प्रश्न पूछ पूछ कर परेशान कर देगी। रिया उसके प्रस्ताव को सुनकर थोड़ी खिसिया गई थी, क्योंकि रत्ना के घर बार बार आने जाने के कारण इतना अंदाजा तो उसे भी हो ही गया था कि दादी को मीनू का आना एक सीमा तक ही पसंद आता है। कोई बात नहीं, मैं देख लूंगी, तुम चिंता मत करो, रत्ना ने उसे भरोसा दिलाते हुए कहा तो रिया कुछ देर खड़ी रहकर अपने घर चली गई। रत्ना मीनू को लेकर बैठ गई और उसे होमवर्क कराने लगी। बीच बीच में रत्ना कोई मजेदार बात सुनाती तो पूरा घर मीनू की खिलखिलाहट से गूंज जाता। रोली अपनी मां के इस नए रूप से आज पहली बार ही परिचित हो रही थी। ऐसा नहीं है कि रत्ना ने उन्हें कभी होमवर्क नहीं कराया था, लेकिन तब वह उसे केवल मां लगती थी। वहीं आज रत्ना उसे एक प्रशिक्षित अध्यापिका लग रही थी। कुछ ही देर में मीनू ने होमवर्क निपटा कर अपना बैग पैक कर लिया तो रत्ना उसे कल आने का न्योता दे कर उसके घर के दरवाजे तक छोड़ आई। अरे वाह माँ, आप तो छिपी रुस्तम निकली, हमें तो पता ही नहीं था कि आप इतनी अच्छी तरह पढ़ा सकती है, रमन ने रत्ना की तरफ गर्व से देखते हुए कहा। पता क्यों नहीं है, क्या तुम लोगों को बचपन में होमवर्क कोई दूसरा कराता था? रत्ना ने तारीफ को दरकिनार करते हुए कहा। तब हम कहाँ ये सब जानते थे, तब तो किसी तरह काम निपटाओ और खेलने भागो, इतना ही सम में आता था, कहती हुई रोली भी बातों में शामिल हो गई।
माँ, आप बच्चों को ट्यूशन क्यों नहीं पढ़ाती? जिस समय मीनू को पढ़ाया उस समय तो रोज आप खाली ही रहती हो। रमन भी उत्साह से भरा हुआ था। शायद भीतर कहीं न कहीं अपनी माँ को आत्मनिर्भर देखने की चाह सिर उठाने लगी थी। नहीं रे, एक दिन की बात अलग है और रोज की बात अलग। मुझे कहाँ इतनी फुर्सत रोज मिलने वाली है। कहते हुए रत्ना ने रमन के आग्रह को अनसुना कर दिया। मीनू रोज तय समय पर आती और रत्ना के साथ मस्ती करते हुए अपना होमवर्क करती। एक दिन मीनू ने बताया कि दो दिन बाद उसके मिड टर्म एग्जाम है और उसे पांच फलों और सब्जियों के नाम याद करके ले जाने हैं। बहुत कोशिश करने के बाद भी याद नहीं हो रहे। कभी कोई भूल जाती है तो कभी कोई। बस इतनी सी बात। लो, आपको याद करने का बहुत ही आसान सा तरीका बताते हैं। हम अल्फ़ाबेट से शुरू करते हैं, जैसे A for apple, apricot, B for banana, C for chikoo, cherry और कोकोनट। ये लो, तीन अल्फ़ाबेट में ही सिक्स फ्रूट याद हो गए। रत्ना ने मुस्कुराते हुए कहा, अरे वाह आंटी, ये तो बहुत मज़ेदार है। ऐसे तो मैं सब्जियों के नाम भी याद कर सकती हूँ और कलर्स के भी। मीनू खुशी से उछलने लगी। रोली को भी माँ की यह ट्रिक बहुत अच्छी लगी। उसे याद आया कि बचपन में माँ द्वारा सिखाई गई इसी तरह की ट्रिक्स के कारण दोनों भाई बहन को कभी पहाड़ी और फॉर्मूले याद करने में दिक्कत नहीं आई थी। मीनू बहुत खुश थी और रिया भी। इस बार मीनू को हर बार से अधिक मार्क्स मिले थे और वे भी बिना किसी मानसिक दबाव के। दो दिन बाद जब मीनू रत्ना के घर आई तब उसके साथ उसकी एक सहेली वन्या भी थी। आंटी, आज ये भी मेरे साथ टेबल्स लर्न करेगी। मीनू के स्वर में थोड़ा आग्रह भी था। रत्ना ने मुस्कुराकर इजाजत दे दी। रत्ना ने पहले दोनों बच्चियों से थरी की टेबल सुनाने के लिए कहा, जिसे दोनों ने ही अटका तक कर सुनाया। अब रत्ना ने उसी पहाड़े को कविता की तरह लय में गाकर सुनाया। एक माइनस दो बार के अभ्यास के बाद मीनू और वन्या ने बहुत आसानी के साथ पहाड़ा याद कर लिया। दोनों के चेहरों पर जीत की खुशी जैसा उजास था। रात को रत्ना ने सुना, दादी भी धीरे धीरे उसी लय के साथ तीन का पहाड़ा गुनगुना रही थी। रत्ना के होठों पर मुस्कुराहट तैर गई। धीरे धीरे मीनू के दोस्तों की संख्या बढ़ने लगी। अब तो दोपहर बाद चार बजे मीनू सहित पांच बच्चे रत्ना के पास आ जाते हैं। सबकी मम्मियों की जिद के बाद नानुकुर करते हुए रत्ना ने सबसे नामात्र की फीस लेनी शुरू कर दी। पहली बार जब रिया ने सब बच्चों की फीस के रूप में दस हजार रुपए रत्ना के हाथ में थमाए तो उसके हाथ कांपने लगे। यूं तो हर महीने पति उसे घर खर्च के लिए रुपए देते ही हैं, लेकिन अपनी कमाई की खुशी क्या होती है यह उसे आज पहली बार महसूस हुआ। रत्ना ने खीर बनाकर खुशी सबके साथ साझा की। पूरे महीने दिमाग खपा कर यह कमाई की है क्या? सास ने ताना कसा। पति ने भी कोई खास खुशी जाहिर नहीं की। रत्ना उदास होती इससे पहले ही रोली और रमन ने उसे फूलों का एक गुलदस्ता भेंट करके उसकी मुस्कुराहट को जाया होने से बचा लिया। रत्ना ने अब विधिवत अपने घर पर बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना शुरू कर दिया। देखते ही देखते उसके पास आसपास के बहुत से बच्चे आने लगे। शाम के समय बच्चे अधिक होने के कारण उसने घर के काम में मदद के लिए एक सहायिका को रख लिया। सास ने कुछ दिन तो मुंह चढ़ाए रखा, लेकिन जब देखा कि रत्ना अब रुकने वाली नहीं है तो उन्होंने भी समय के साथ समझौता कर लिया। सब कुछ ठीक चल रहा था कि एक दिन रत्ना की सहेली माया उससे मिलने आई। माया की उदास रंगत देखकर रत्ना ने पहचान लिया कि अवश्य कोई गंभीर मसला है। चाय पानी के साथ थोड़ा कुरेने के बाद माया ने जो बताया वह वाकई चिंताजनक था। दो साल पहले बेटी की शादी की थी। बेचारी तुम्हारी तरह पूरा दिन घर में खटती है, लेकिन उसके किए को जस नहीं। सास तो सास, पति भी खुश नहीं रहता। बिल्कुल तेरी सी ही कहानी है, कहते हुए माया ने ठंडी सांस भरी। जब कहानी की शुरुआत मेरी जैसी ही है तो घबरा क्यों रही है? इस कहानी का अंत भी मेरे जैसा ही करते हैं न? रत्ना ने मुस्कुरा कर कहा। माया कुछ समझ नहीं, वो उसका चेहरा पढ़ने की कोशिश करने लगी। जैसे मैं अपने पैरों पर खड़ी हुई वैसे ही उसे भी करते है न। तू उसे मेरे पास भेज देना। बहुत से बच्चे आते हैं मेरे पास, बहुतों को मना करना पड़ता था, अब नहीं करना पड़ेगा। बिटिया के हाथ को काम मिल जाएगा और मुझे थोड़ी राहत। आत्मनिर्भर बनेगी तो आत्मविश्वास भी आएगा और तब वह अपने हक में कोई भी कठोर निर्णय ले सकती है। अपने पैरों पर खड़ी स्त्री खुद के लिए भी आदर्श होती है। समझ। रत्ना ने माया को सम गया तो माया के चेहरे पर भी भविष्य को ले कर उम्मीद की रोशनी चमकने लगी। रत्ना ने देखा उसकी सास उनकी बातें सुन रही थी। सही कह रही है रत्ना, भले ही मैं बोलकर नहीं कहती, लेकिन जब से यह अपने पैरों पर खड़ी हुई है मुझे भी अच्छा लगता है। मेरे मन में इसके लिए इज्जत बढ़ गई है। पहले तो लगता था कि यह मेरे बेटे की कमाई पर पल रही है, इसलिए मैं भी इसे दो बातें सुना दिया करती थी। जानती थी कि बुरा मान भी लेगी तो जाएगी कहाँ, रहना तो इसे इसी घर में पड़ेगा, लेकिन अब तो मैं भी इसे कुछ कहने से पहले चार बार सोचती हूँ। अपने पैरों पर खड़ी है, कहीं गुस्से में आकर घर छोड़ दिया तो न बाबा न, बुढ़ापे में मैं अब कोई खतरा मोल नहीं लेना चाहती। सास ने झिझकते हुए अपनी सच्चाई को स्वीकार किया। रत्ना उनके इस रूप को आश्चर्य से देख रही थी। तभी मीनू अपने दोस्तों के साथ साथ की टेबल को कविता की तरह गाते हुए अंदर घुसी। बच्चों को इस तरह खेल खेल में पढ़ाई करते हुए देखकर तीनों महिलाएं मुस्कुरा दी। रोली और रमन को आज रत्ना वैसी ही लग रही थी जैसी वे उसे बरसों से देखना चाहते थे। कौन अपना कौन पर आया, अमर ने क्या किया था। घुटनों के असहनीय दर्द के चलते मेरे लिए खड़ा होना मुश्किल हो रहा था, किंतु मजबूरी थी। इस अनजान जगह पर मुझे दूर दूर तक कोई सहारा नजर नहीं आ रहा था। विराट को परसों जबरदस्त हार्ट अटैक पड़ा था और देहरादून में उचित व्यवस्था न होने के कारण वहां के डॉक्टरों की सलाह से विराट को दिल्ली के एक बड़े अस्पताल में लाना पड़ा। हालांकि विराट की तबीयत खराब होने की खबर बच्चों को कर दी थी, लेकिन उनकी सुध लेने कोई नहीं आया। ये सोचकर मेरी आंखें भर आईं कि क्या इसी दिन के लिए लोग औलाद चाहते हैं। दर्द असहनीय होता जा रहा था। चक्कर सा आने लगा कि अचानक किसी ने आकर थाम लिया और अधिकार के साथ बोला, आप हटिए यहाँ से, मैं पैसे जमा करवा दूंगा। आवाज़ सुनकर मैंने चौंक कर ऊपर देखा तो मेरी निगाहें जम सी गईं। तुम तुम यहाँ कैसे पहुँचे? मैंने कांपते स्वर में पूछा। कैसे भी, पर आपने तो नहीं बताया न। हमेशा की तरह मुझे गैर ही समझा न, उसके स्वर में शिकायत थी। खैर छोड़िए, आप बाबा के पास जाइए, मैं पैसे जमा करवा कर और डॉक्टर से बात करके अभी आता हूँ, वह बोला। मैं धीरे धीरे चलती हुई विराट के कमरे तक पहुंची। वह आंखें मूंदे लेटे थे। मैं धीरे से पास रखे स्टूल पर बैठ गई। बुद्धि शून्य हुई जा रही थी। थोड़ी देर में वह भी कमरे में आया और विराट के पैर छूने लगा। विराट ने जैसे ही आंखें खोली और उसे सामने देखा तो खिल उठे और अपनी दोनों बाहें फैला दी, तो वह छोटे बच्चे की तरह सुबकता हुआ उन बाहों में सिमट गया। थोड़ी देर बाद सिर उठाकर बोला, मैं आपसे बहुत नाराज हूँ बाबा, आपने भी मुझे पराया कर दिया। दो दिन से घर पर घंटी बज रही थी, कोई फोन नहीं उठा रहा था, सो मुझसे रहा नहीं गया और मैं घर पहुंचा तो पड़ोसियों से पता चला कि आप बीमार हैं और मैं यहाँ चला आया। बाबा, आप इतने बीमार रहे लेकिन मुझे कभी बताया तक नहीं। क्या मेरा इतना हक भी आप पर नहीं है? बोलो ना बाबा। वो लगातार प्रश्न करता रहा और विराट मुस्कुराते रहे। उसने कहा, अब आप बिल्कुल चिंता न करना बाबा, अब मैं सब संभाल लूंगा। विराट काफी निश्चिंत लग रहे थे। मन ही मन मुझे भी उसके आने से काफी खुशी हो रही थी। फिर वह मेरी तरफ मुड़ा और बोला, बाहर मेरा अर्दली खड़ा है, आप उसके साथ मेरे गेस्ट हाउस पर चली जाइए। आप भी थक गई होंगी, थोड़ा आराम कर लीजिए। बाबा की आप बिल्कुल चिंता न करें, मैं इनका पूरा ख्याल रखूंगा, उसने कहा। और मैंने शायद जीवन में पहली बार उस की किसी बात की अवहेलना नहीं की। सिर झुकाकर अपनी मौन स्वीकृति दे दी। बाहर आकर उसने अपने अर्दली को कुछ निर्देश दिए और मैं उसकी जीप में चुपचाप बैठकर उसके गेस्ट हाउस पहुंच गई। नहा धोकर जब मैं लॉन में आकर बैठी तो अर्दली चाय और बिस्कुट ले आया। चाय पी कर थोड़ी राहत महसूस हुई। अंदर आकर मैंने कमरा बंद किया और सोने का उपक्रम करने लगी, किंतु नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। बीता समय मानस पटल पर उजागर होने लगा। जब मेरी शादी विराट से हुई थी तो वह वकालत में अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रहे थे। वैसे मेरे ससुर जी एक कामयाब वकील थे। धीरे धीरे विराट भी वकालत के पेशे में पैर जमाने लगे और इनकी भी गिनती नामी वकीलों में की जाने लगी। हमारे दो बेटे हुए जिन्हें हम ने लाड़ प्यार से पाला। कुछ समय बाद ससुर जी की मृत्यु हो गई तो उनके एक बहुत पुराने मुंशी जी को विराट ने अपने साथ रख लिया। मुंशी जी की विश्वसनीयता और कर्मठता के कारण विराट उन पर बहुत निर्भर हो गए। एक दिन अचानक मुंशी जी घबराए हुए आए और एक हफ्ते की छुट्टी मांगने लगे। विराट के पूछने पर उन्होंने बताया कि उनका गांव भूकंप की चपेट में आ गया है और वह अपने परिवार के लिए चिंतित हैं। तब पहली बार मैंने जाना कि मुंशी जी का अपना परिवार भी है। करीब दस दिन बाद मुंशी जी लौटे तो उनके साथ एक बारह साल का लड़का था। विराट को देखते ही मुंशी जी बच्चों की तरह फूट फूट कर रोने लगे। रोते रोते उन्होंने बताया कि भूकंप की चपेट में उनके दोनों बेटे बहुएं और पोते पोतियों की मृत्यु हो गई है। केवल यही एक बच्चा बच पाया है। चूंकि गांव में अपना कोई बचा नहीं है, इसलिए अपने इस छोटे पोते को साथ लेता आया हूँ। विराट एक नर्मदिल इंसान है, सो मुंशी जी को सांत्वना देते हुए बोले, घबराए मत मुंशी जी, होनी को तो कोई टाल नहीं सकता। हम सब आपके दुख में आपके साथ हैं। फिर बच्चे की ओर देखकर विराट बोले, क्या नाम है बेटा? जी अमर, अमरदीप, वह बच्चा हकलाते हुए बोला। अरे वाह, बड़ा अच्छा नाम है। पढ़ते हो? उसने सिर हिलाकर हाँ कहा। कौन सी क्लास में? विराट ने पूछा। जी पांचवी में, अमर बोला। साहब, आप इसका दाखिला सेंट्रल स्कूल में करवा दीजिए, थोड़ा पढ़ लिख जाएगा तो कमा खा लेगा। मेरा क्या भरोसा, मुंशी जी लाचारी से बोले। क्यों नहीं मुंशी जी, पर सेंट्रल स्कूल में क्यों? मैं इस का दाखिला वरुण के स्कूल में करवा दूंगा, विराट ने दरिया दिली दिखाई, और आप अमर की चिंता न करें, इसकी पढ़ाई का सारा खर्चा मेरे जिम्मे होगा। हालांकि मुझे ये बात नागवार लगी, किंतु मैं चुप रही। बाद में विरोध जताने पर विराट मुझे समझाते हुए बोले, क्या फर्क पड़ता है सुमी, अनाथ बच्चा है, पढ़ लिख जाएगा तो तुम्हें दुआ देगा। नहीं चाहिए मुझे दुआ, मैं खींच कर बोली, आप इसे सरकारी स्कूल में ही भर्ती करवा दें, वहाँ किताबें और यूनिफॉर्म भी मुफ्त में मिल जाएगी। इसकी फीस भरकर और साल में एक बार किताब कापियों और यूनिफॉर्म पर खर्च करके तुम्हारा खजाना खाली हो जाएगा, है न? विराट व्यंग्यात्मक मुस्कुराहट से बोले तो मैं कुड़ गई। मुझे ये कतई गवारा न था कि मेरे नौकर का बच्चा मेरे बच्चों की बराबरी में पड़े। विराट ने अपने मन की मानी और अमर का दाखिला मेरे बच्चों के स्कूल में ही हो गया और वह भी मेरे बच्चों के साथ गाड़ी में स्कूल आता जाता था। मुंशी जी अपने परिवार के सदमे से टूट गए थे, अतः छह महीने के भीतर ही उनकी भी मृत्यु हो गई। विराट अमर को घर ले आए। उस दिन मैंने विराट से खूब लड़ाई की, किंतु वह यही तर्क देते रहे कि मुंशी जी उनके पुराने वफादार मुलाजिम थे, अतः उनके पोते के प्रति उनका नैतिक कर्तव्य बनता था। मेरे तर्क वितर्कों का विराट पर कोई असर नहीं पड़ा, बल्कि अब वह अमर पर ज्यादा ध्यान देने लगे। उसकी पढ़ाई, उसका खाना पीना, उसके कपड़े आदि का खास ध्यान रखते। हालांकि अमर अपनी पढ़ाई के साथ साथ मेरे कामों में भी मेरी मदद कराता, बाजार के भी काम कर देता। जिस समय मेरे बच्चे कंप्यूटर गेम खेल रहे होते वह उनका होमवर्क भी कर देता। फिर भी मेरी नाराजगी कम न होती। मेरे बच्चे भी जब तब उसे जलील करते रहते, किंतु वह उफ तक नहीं करता। मेरे बच्चों की देखा देखी एक बार मेरे लिए अमर के मुंह से मम्मी निकला तो मैंने उसे झिड़क दिया। फिर एक बार बाजार से आकर सौदा सौंपते हुए उसने मुझे मांजी कहा तो मैं चिल्ला उठी, खबरदार, मुझे मम्मी या मांजी कहा तो कहना है तो मालकिन कहो। वो सहम गया। उस दिन के बाद से उसने मुझे कोई भी संबोधन नहीं दिया। अमर पढ़ाई में बहुत होशियार था। अपनी कक्षा में वह हमेशा प्रथम आता था। इससे विराट बहुत खुश होते थे। बारहवीं की परीक्षा समाप्त होने पर एक दिन विराट बोले, मैं सोचता हूँ अमर को पी एम टी की परीक्षा में बिठाऊं और विराट अभी बात पूरी भी न कह पाए थे कि मेरे सब्र का बांध टूट गया और उस दिन मेरे क्रोध की भी सीमा न रही। बस कीजिए, अब क्या इस ढोल को सारी जिंदगी मुझे बजाते रहना पड़ेगा। डॉक्टरी की पढ़ाई पाँच माइनस छः साल से कम नहीं और खर्चा बेतहाशा। मैंने क्या इसका ठेका उठाया है जो अपने बच्चों के हिस्से का पैसा भी इस पर खर्च करूंगी। बारहवीं तक पढ़ा दिया, अब यह कोई छोटा मोटा काम करे और हमारा पीछा छोड़े। मैं अब इसे और बर्दाश्त नहीं करूंगी। मैंने गुस्से में ये भी न सोचा कि कहीं अमर ने ये सब सुन लिया तो, और शायद उसने मेरी बातें सुन ली थीं। दो दिन बाद विराट के पास जाकर अमर धीरे से बोला, बाबूजी, मैं डॉक्टर या इंजीनियर नहीं बनना चाहता, बल्कि मैं सैनिक बनना चाहता हूँ। मैं एन डी ए का फार्म लाया हूँ, आप इस पर हस्ताक्षर कर दें। विराट ने न चाहते हुए भी उस पर दस्तखत कर दिए। और फिर एक दिन अमर को एन डी ए की परीक्षा में शामिल होने का पत्र भी आ गया। पाँच दिन की कड़ी परीक्षा देकर जब वह देहरादून से लौटा तो उसका चेहरा खुशी से दमक रहा था। उसका चयन हो गया था। जिस दिन वह अपना सामान लेकर ट्रेनिंग पर जा रहा था, विराट की आंखों में आंसू थे। बेटा, मैं तुम्हारे लिए ज्यादा कर नहीं पाया, अमर को गले लगाते हुए विराट बोले। ऐसा न कहें बाबूजी, मैं आज जो भी हूँ और भविष्य में जो भी बन पाऊंगा सिर्फ आपकी वजह से। मेरा रोम रोम आपका सदा आभारी रहेगा, अमर रोते हुए बोला। जब वह मेरे चरण स्पर्श करने आया तो मैंने बेरुखी से कहा, ठीक है, ठीक है, और वह चला गया। मैंने भी चैन की सांस ली। मेरे दोनों बच्चे इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहे थे। वरुण ने आई I T Mumbai से एम टेक किया। उसे विदेश में नौकरी मिल गई। वहीं उसने एक लड़की से शादी कर ली। उस दिन मैं बहुत रोई थी। छोटे बेटे शशांक को बोकारो, जमशेदपुर में नौकरी मिल गई। उसने भी एक विजातीय लड़की से प्रेम विवाह किया जिसने कभी हमें अपना नहीं माना। अमर के पत्र लगातार विराट के पास आते रहते। ट्रेनिंग पूरी करके उसकी लेफ्टिनेंट के पद पर नियुक्ति हुई। एक बार हमसे मिलने के लिए अमर दो दिन के लिए आया था, किंतु मेरा व्यवहार उसके प्रति रुखा ही रहा। हाँ, उन दो था, किंतु मेरा व्यवहार उसके प्रति रुखा ही रहा। हाँ, उन दो दिनों में मैंने विराट को कह कहे लगाते देखा था। फिर विराट को पक्षाघात हुआ तो मैंने दोनों बच्चों को खबर दी। वे आए भी, लेकिन किसी ने भी हमें अपने साथ रखने की बात नहीं की और न ही कोई पैसे से मदद की। उल्टे दोनों बेटे नसीहत देने लगे कि हम अपना बंगला बेच दें और एक छोटा सा फ्लैट ले लें। पहली बार मुझे अपनी कोख पर अफसोस हुआ और एक पल को अमर की याद भी आई, किंतु मेरा अहम आड़े आ गया। कभी भी अमर का फोन आता तो मैं टाल देती। विराट की बीमारी पर काफी पैसा लगा, आमदनी रही नहीं, सिर्फ खर्चे ही खर्चे। रोज रोज पानी उलीचने से तो कुआं भी खाली हो जाता है, तो हमारे बैंक में जमा पैसे का क्या। हार कर अपना बंगला मुझे बेचना पड़ा। देहरादून में पुश्तैनी टूटा फूटा घर था, उसी की मरम्मत करवा कर हम वहां रहने के लिए आ गए। मैंने गुस्से के मारे अपने बेटों को खबर भी नहीं दी। हाँ, विराट के बहुत आग्रह पर दो लाइनें अमर को लिख दी जिस में अपना नया पता व टेलीफोन नंबर था। पत्र मिलते ही अमर देहरादून आया। अब वो कैप्टन बन चुका था। सारी बात पता चलने पर उसने अपने साथ चलने के लिए बहुत जिद की, लेकिन विराट ने उसे समझा बुझाकर वापस भेज दिया। अमर नियमित रूप से पत्र भेजता रहता। हालांकि वह पैसे से भी मदद करना चाहता था, लेकिन मेरे अहम को ये गवारा ना था। अमर की शादी का निमंत्रण आया तो मैंने कार्ड छिपा दिया। किसी कर्नल की बेटी से उसकी शादी हो रही थी। उसका फोन भी आया तो मैंने विराट को नहीं बताया। फिर एक दिन वह अपनी पत्नी को लेकर ही देहरादून आ गया। हालांकि बड़ी प्यारी और संस्कारी लड़की थी, लेकिन मैं उन लोगों से खींची खींची ही रही। उनके जाने पर विराट ने मुझसे झगड़ा किया कि मैंने शादी के बारे में क्यों नहीं बताया। अब विराट कुछ चुप चुप से रहने लगे थे। एक तो अपनी अपंगता के कारण, दूसरे बच्चों की बेरुखी से वह आशाहीन से हो गए थे। शायद इसी कारण उन्हें यह अटैक पड़ा था। मैंने घबराहट में दोनों बच्चों को फोन पर सूचना दी तो दोनों ने ही आने में अपनी असमर्थता जाहिर की। इस बार चाहते हुए भी मैं अमर को मदद के लिए नहीं बुला पाई। हाँ, दिल्ली आते समय पड़ोसियों को अस्पताल का पता देकर आई थी एक उम्मीद में, और वही हुआ। आखिर अमर पहुंच ही गया। अचानक दरवाजे पर हुई दस्तक से मेरी तंद्रा भंग हो गई। दरवाजा खोलकर देखा तो सामने नौकर खड़ा था। मान जी, खाना तैयार है, आप खा लीजिए। अस्पताल का खाना भी मैंने पैक कर लिया है, फिर हम अस्पताल चलेंगे। मैंने जल्दी जल्दी कुछ कौर निगले और उस अर्दली के साथ अस्पताल पहुंच गई।
देखा तो विराट काफ़ी खुश लग रहे थे। मुझे ये देखकर बहुत अच्छा लगा। अमर ने बताया, दो दिन बाद ऑपरेशन है। ऑपरेशन कामयाब रहा। सारी भागदौड़ और खर्च अमर ने ही किया। इस बार मैंने उसे नहीं रोका। जब विराट को अस्पताल से छुट्टी मिली तो अमर ने एक बार फिर अपने साथ उसके घर डलहौजी चलने का आग्रह किया। जब विराट ने प्रश्न सूचक नजरों से मेरी ओर देखा तो मैं ने मुस्कुराते हुए मौन स्वीकृति दे दी। अमर को तो जैसे कुबेर का खजाना मिल गया। उसने फौरन फोन कर के अपनी पत्नी भावना को बता दिया। हम जब डलहौजी में अमर के बंगले पर पहुंचे तो भावना बाहर खड़ी मिली। जीप से उतरते ही उसने सिर पर आंचल डालकर मेरे पैर छुए। अमर सहारा देकर विराट को अंदर ले गया। विराट काफी खुश नजर आ रहे थे। मुझे भी काफी सुकून सा महसूस हुआ। अपनी बहुओं का तो मैंने सुख देखा नहीं, पहली बार सास बनने का एहसास हो रहा था। रात का खाना अमर ने अपने हाथों से अपने बाबूजी को खिलाया। काफी देर तक दोनों गप्पे मारते रहे। भावना बार बार आकर मेरी जरूरतों के बारे में पूछ जाती। खाने के बाद जब मैं बिस्तर पर लेटी थी तो अचानक मुझे दरवाजे के बाहर अमर की आवाज़ सुनाई पड़ी। मैंने ध्यान से सुना तो वह भावना को मेरे लिए कॉफ़ी बनाने को कह रहा था। मेरा मन भीग गया। उसे अभी भी याद है कि मैं खाने के बाद कॉफ़ी पीती हूँ। थोड़ी देर में भावना ट्रे में कॉफ़ी का मग लेकर आई। मांजी, आपकी कॉफ़ी लाई हूँ, साथ में आपका मीठा पान भी है। अमर को याद रहा कि मीठा पान मेरी कमजोरी है। विराट को मेरा पान खाना पसंद नहीं था, सो मैं कभी भी अमर से ही पान मंगवाया करती थी। मैं द्रवित हो उठी। टू टू थ्री सप्ताह बाद जब विराट की तबीयत में काफ़ी सुधार आ गया तो मैंने अमर से अपने घर जाने की बात की। अमर उदास हो गया और कहने लगा, क्या आप यहाँ खुश नहीं हैं? क्या आपको कोई तकलीफ है? ऐसी बात नहीं है बेटा, मेरे मुंह से अचानक निकल गया। बेटा भी कह रही हैं और बेटे का हक भी नहीं दे रही हैं। अमर भावुक होकर बोला, एक शर्त पर बेटे का हक दे सकती हूँ, यदि तुम मुझे माँ कहो तो। अपनी भावनाओं को मैं रोक नहीं पाई और अपनी दोनों बाहें पसार दी। वह एक मासूम बच्चे की तरह मेरी गोद में समा गया और रोते रोते बोला, माँ, अब मैं आपको और बाबूजी को कहीं नहीं जाने दूंगा। अब आप दोनों मेरे पास ही रहेंगे। बोलो माँ, रहोगी न? वह लगातार ये पूछता जा रहा था और मैं उसके बालों को सहलाते हुए बोली, अपने बच्चों को छोड़कर कौन माँ बाप अकेले रहना चाहते हैं?
हम यहीं रहेंगे, अपने बेटे के पास। मैं भावुकता में बोले जा रही थी और मेरी आंखों से गंगा यमुना बह रही थी। थोड़ी देर में तालियां बजने लगी। मैंने नजर उठाकर देखा तो विराट और भावना तालियां बजा रहे थे और हंस रहे थे। उस रात मैंने विराट से कहा, अमर मेरी कोख से क्यों न हुआ? तो वह बोले, इससे क्या फर्क पड़ता है? है तो वह मेरा ही बेटा, मेरा नहीं हमारा बेटा। मैं तुरंत बोली और हम दोनों ठठा कर हंस पड़े।